मश्कार आपको सबको मालूम है कि चार तारीक को मतदान के नतीजे निखलेंगे मशीने खुलेंगी और आपके द्वारा आज मैं जंता को और गाजनीतिक दलों को अबगत कराना चाहता हूँ कि जब मशीन खुले तो आप लोगों को क्या करना चाहिए यह बहुत-बहुत महत तो मैंने चार्ट बनाए आपके लिए कि सब दलुह के लिए चार्ट बनाया है और जो भी वहां काॉंटिंग एजलेंट बैटेले हैं उनके लिए चार्ट बनाया है कि कि अ आपको क्या सुरक्षा करनी चाहिए काउंटिंग के वक्त ठीक है तो मैं चार्ट यापको दे भी दूगा अब इस चार्ट में आप देखोगे के पेले लिखा है नमबर मतलब सब्सक्राइब कंट्रोल यूनिट नमबर उसके नीचे लिकाए बी यू यू नमबर यहां बैलिट नमबर यूनिट ओगा ठीक है और फिर पेपर स्वेपर सील होगी वी वी पैट आइडी होगा तो यह चारे चीजें चारों चीजें लिखित रूप में होगी ठीक है आपको मैच करना है क्योंकि यह कंट्रोल यूनिट नमबर को आपको दिया जाता है फिर आप आजाओ काउंटिंग टेबल नमबर वन में उधारन के काउंटिंग टेबल वन नमबर वन में आप देखोगे एवी एम इस ऑन एसी आए ठीक है नो प्रॉब्लम तीसरा कॉलम बहुत बड़ा इंपोर्टेंट है तीसरा कॉलम पर लिखा है चार जून चौबीस चार जून दोजार चौबीस ठीक है और नीचे लिखा है टाइम टाइम मतलब के यह रिजल्ट से पहले रिजल्ट से पहले यह लिखित रूप में आ जाएगा चार जून टाइम कब मतलब के कब यह इसका टाइमिंग कब होगा यह पता चल जाएगा अगर इस टाइम में अंतर हो तो गड़ बढ़ है तो आपको देखना है कि इस टाइम में कोई अंतर नहीं है क्यूंकि जब भी आप काउंटिंग टेबल नंबर वन में चार जून का खुलेगी मशीन तो आपको देखना है क्या टाइम है ठीक है उसमें कोई अंतर होगा मतलब टाइम अलग दिखाएगा कि इसका मतलब कहीं और भी कुल चुकी ठीक फिर अगला टेबल और इंपॉर्टेंट है सीरियल नंबर वो सीरियल नंबर भी यहां लिखत रूप में आ जाएगा और कंट्रोल यूँ तो सीरियल नंबर मैच हो जाएगा कोई दिकत की बात नहीं है कैंडिडेट आ जाएगे टोटल पोल वोट आ जाएगी ठीक है न टोटल पोल वोट जब आ जाएगे तो ध्यान से इसको देखना ताकि जब काउंटिंग में वोट ज्यादा हो तो घर बड़ी फिर आ जाओ आप अब जब यह उपर की बातें सब हो जाएं तब ही आप रिजल्ट बटन दवाना का की अनुमती देना पहले एवी एम पहले चार जून टाइम सीरियल नंबर कैंडिडेट बैटरी जो भी है जब यह खतम हो जाए तब आप उसको बोलना कि आप रिजल्ट बटन दवाएगे तो आपको लिखेगा पोल रिजल्ट उधारन के तौर पे 26 एपरिल 2024 उस दिन मत्दान हुआ होगा ठीक है ना तो अगर अगर इसमें भी कोई अंतर है तो भी गड़ बढ़ी है और PST का मतलब पोल एंड पोल स्टार्ट टाइमर एंड पोल एंड टाइमर तो पोल स्टार्ट कब हुई पोल एंड कब हुई यह भी इसमें आ जाएगा उसके बाद सीरियल नंबर यह जो सीरियल नंबर पहले सीरियल टेबल के नंबर से मैच करना चाहिए फिर कैंडिडेट और फिर टोटल वोट स्पोल उसके बाद कोई प्रॉब्लम नहीं तो देफो दो चीजों पर ध्यान रखो रिजर्ट बटन नहीं दबाना जब तक वेरिफिकेशन उपर कॉलम के हो जाए और अगर वो टाइमिंग और इस टाइमिंग में अंतर है वो रिजर्ट की टाइमिंग में तो गड़बर है उस टाइमिंग में अंतर है तो गड़बर है तो यह सब मैं आपको दे भी यह मैं चाहूंगा कि सारे राजनितिक दल और सारे कैंडिडेस जो वहां काउंटिंग एजन बढ़ रहे हैं वो इसको ध्यान से ध्यान पूर्वक पहला कॉलम चेक करके तभी खुलवाएं